So दोस्तों कि आप भी अपने WhatsApp पे Automatically Download हो जाने वाली images से परिशान है अगर हाँ तो आज का ये वीडियो आपके लिए है आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने आप से Download हो जाने वाली यानि Automatically Download होने वाले Media Files को कैसे आप disable कर सकते हैं अपने WhatsApp पे Actually कई बार ये चीज़ काफी हद तक problem का सबब बन जाता है होता क्या है जैसे ही कोई भी WhatsApp पे जैसे हैं किसी group में added होते है जैसे ही कोई भी image उसमें share की जाती है वो image automatically हमारे WhatsApp पे download हो जाती है और हमारी Media File में गैलरी में जाके save हो जाती है इस तरीके से हमारा एक तो data extract data भी खर्च होता है और साथी साथ वो phone memory भी concept करता रहता है और इससे हमारे phone की speed भी खराब हो जाती है तो best तरीका ये है कि आपको automatically download होने वाली images को disable कर देना है और जब आपको लगे कि ये image आपकी काम की है तो उस पे tag करके directly आप उसको download कर सकते है तरीका क्या है कैसे करेंगे इसको मैं आपको step by step बता देता हूँ सबसे पहले आप कोई भी version यूज़ करते हो जरूरी नहीं कि आपके वाज official WhatsApp हो GB WhatsApp हो, FM WhatsApp हो या Yo WhatsApp हो ये trick आपकी सब में काम करेगी करना क्या है आपको सबसे पहले आपको उस application को open कर लेना है जैसे मेरे case में आपको फिलहाल जो version यूज़ कर रहा हूँ ये GB WhatsApp का version है लेकिन ये सब में काम करेगी जैसे मैंने पहले ही बता दिया है आपको उपर 3 dots पर क्लिक करना है सबसे नीचे आप setting option देखेंगे settings पर चले जाना है आपको इसके बाद आपको जाना है data and storage तो अब आपको इसके लिए करना क्या है यहाँ से आप देख लिजे यहाँ पर आपको option दिखाए दे रहा होगा लिखा हुआ when using mobile data इस पर आप क्लिक कर लिजे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर tick होगा उपर तो आपको इस tick को यहाँ से हटा देना है untick कर दीजे, untick करने कवाद ok कर दीजे ok करने कवाद आप क्या होगा जैसे ही कोई भी आपको यहाँ पर शेर करता है कोई भी photo या कोई भी video भी होता है चोटा तो वो अपने आप से download नहीं होगा जब आप उस पर tag करेंगे तब ही download होगा तो I hope आपको यह जानकारी पसंद आई होगी अगर आपको यह video पसंद आया है तो आप इसे like कर सकते हैं अपने friends के साथ share कर सकते हैं अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर सकते हैं चल मिलेंगे तब तक अपना ख्यार लगिए Bye Bye and Take Care